कहानी उस वक्त की है जब सनी देओल की पहली फिल्म बेताब रिलीज होने वाली थी. जिस दिन सनी देओल ने अपनी डबिंग कम्पलीट की उसी दिन धर्मेंद्र के पास फिल्म का प्रोमो भी आ गया. और उन्होंने जब वो प्रोमो देखा तो उन्हें बड़ा गुस्सा आया. जहां सनी देओल खुश थे कि अब जल्दी ही उनकी फिल्म रिलीज होगी, तो वहीं सनी की डबिंग सुनकर धर्मेंद्र का पारा हाई था. होता भी क्यों नहीं? सनी को लॉंच करने के लिए वो कड़ी महत कर रहे थे. फिल्म से जुड़ी एक-एक चीज पर बारिकी से नजरे बनाए हुए थे. इसलिए जब उन्होंने सनी की वो डबिंग सुनी तो रात में ही उन्होंने सनी को अपने पास बुलाया. उन्होंने सनी को डाटते हुए कहा कि तुमने जरा भी महंत डबिंग पर नहीं की है बहुत खराब डबिंग की है फिर रात को ही धर्मेंद्र ने सनी को अपने साथ डबिंग स्टूडियो लेकर गए फिर पूरी रात धर्मेंदर सनी के साथ बैठ कर उनकी डबिंग कराते रहे लेकिन एक वक्त ऐसा आया जब धर्मेंदर सनी से बोले ऐसे ही पूरी डबिंग करना मैं घर जा रहा हूँ सनी को लगा कि उनके पापा सच में चले गए है चुंकि वो काफी ठक चुके थे तो उन्होंने डबिंग करा रहे टैकनिशियन से कहा कि अब काफी टाइम हो गया अब कर रिकॉर्ड करेंगे सनी ने जैसे ही ये कहा कि पीछे से धर्मेंद्र आ गए और बोले बेटा, फिल्मों में काम करना इतना आसान नहीं है यहां हर चीज वक्त पर की जाती है दरसल सनी से घर जाने की बात कहकर धर्मेंद्र चुपके से प्रोजेक्शन रूम में जाकर बैठ गए और वहां से सनी की डबिंग सुनने लगे जबकि सनी को लगा था कि वाकई में धर्मेंद्र घर चले गए है उस दिन धर्मेंद्र ने सनी को पूरी रात बैठाया और डबिंग कम्पलीट कराई धर्मेंद्र ने सनी के लिए जो मेहनत की थी उसका फल भी उन्हें मिला पहली ही फिल्म से सनी देवल स्टार बन गए बेताब ने बॉक्स ओफिस पर जबर्दस्त काम्याबी हासिल की थी यानि ये कहने में कोई गुरेज नहीं होना चाहिए कि सनी आज सनी देवल ना होते अगर उनके पिता धर्मेंद्र ने उन पर इतनी महनत नाकी होती इसलिए धर्मेंद्र जी को बिक सैल्यूट जिन्होंने पंजाब के एक छोटे से गाव से निकल कर पहले खुद का इतना बड़ा नाम फिल्म इंडस्ट्री में बनाया और फिर अपने पूरे खांदान की किस्मत पलट दी आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं और ऐसे ही मज़ेदार वीडियो के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें जय हिंद